हेलो एवरीवन, आप सभी का स्वागत है भाई Magnet Brains की शानदार यूट्यूब चैनल पर, जहां पर हम सभी लोग मिलकर आपको प्रोवाइड करते हैं 100% free of cost high quality education for K twelve, यानी किंडरगार्टन से लेकर class 12 CBSE board English medium, और बढ़िया तरीके से हिंदी मीडियम के स्टूडेंट्स भी हमारे इसी चैनल पर। नहीं दोस्त, हिंदी मीडियम के स्टूडेंट्स के लिए हमने एक अलग चैनल बनाया है which is Magnet Brains Hindi medium, जहां पर हमारे क्लास 6 से लेकर क्लास 12 तक के बढ़िया वाले हिंदी मीडियम स्टूडेंट्स को बढ़िया वाली पढ़ाई कराई जाती है, and that too free of cost. Notes अगर आपको डाउनलोड करना है तो हमारे पास class 6 to 12 English medium and Hindi medium के ऑल सब्जेक्ट्स के बढ़िया वाले नोट्स पीडीएफ फॉर्मेट में E-Notes अवेलेबल है जो आप डाउनलोड कर सकते हैं। This side Zeeshan, your maths mentor, आप सभी का स्वागत करता हूं यार आज के इस बढ़िया सेशन में, जहां पर अपन टोटल 4 एग्जाम्पल सॉल्व करेंगे। छोटे छोटे वीडियोस रखूंगा, बड़े नहीं। 4 एग्जाम्पल्स क्यों करेंगे सर एनसीईआरटी के 9 10 11 12? बेटा because यहां जो एग्जाम्पल्स है ना वो आपको हो सकता है कियोस्क क्रिएट कर दें, इसीलिए मैंने सोचा यार ज्यादा एग्जाम्पल्स ना लेकर 4 या 5 एग्जाम्पल लेकर चलते हैं बस। तो आज के सेशन में बेटा आपको 4 एग्जाम्पल्स देखने को मिलेंगे परम्यूटेशन एंड कॉम्बिनेशन चैप्टर के, which is example 9 to 12 from your new NCERT book. आओ बच्चा शुरू करते हैं। So this is it, first वाला एग्जाम्पल आपके सामने है। मेरी बात ध्यान से सुनो, हमेशा याद रखना कि कभी भी आप एग्जाम्पल्स पढ़ रहे हो, एक्सरसाइज पढ़ रहे हो, तो एकदम से मत पढ़ा करो, उसका पहले बैकग्राउंड जान लो, उसका कॉन्सेप्ट जान लो, और वो जानने के लिए आपको मेरा वीडियो देखना पड़ेगा जो प्रीवियस वीडियो है जिसमें मैंने आपको परम्यूटेशन के 3 फॉर्मूले समझाए हैं। एक वीडियो में 2 फॉर्मूले समझाए और एक और वीडियो में तीसरा फॉर्मूला समझाया है जो परम्यूटेशन का सबसे अलग फॉर्मूला है। तो यहां आगे चलने से पहले मैं आपको बता दूंगा, देखो धीरे समझाऊंगा, आराम से समझाऊंगा, क्योंकि यार जरूरी है चीजों को अच्छे से समझना। समझते हैं। Find the number of permutations of the letter of the word Allahabad. अब सुनो मेरी बात ध्यान से, यहां पर पहले अपन स्पेलिंग लिखते हैं अलाहाबाद की, A L L A H A, ठीक है, A double L A H A B A D, ठीक है सर, अलाहाबाद, ठीक है। अब क्वेश्चन को जरा अच्छे से पढ़ो, find the number of permutations, ठीक है सर। परम्यूटेशन के बट-, बच्चा अगर आपने अच्छे से पढ़ा है, सच्ची बोल रहा हूं, अगर आपने अच्छे से पढ़ा है तो परम्यूटेशन के आपने 3 फॉर्मूले पढ़े होंगे। एक पढ़ा होगा बेटा एनपीआर, जो होता है n factorial upon n minus r factorial, ठीक है सर। एक तो ये होता, कब लगता ये नहीं पता होगा, हाँ सर फॉर्मूला तो याद है मैं, पर ये कब लगता सर ये याद नहीं आ रहा, ठीक है भैया। दूसरा, दूसरा सर, दूसरा फॉर्मूला होता है एन की पावर आर. सर फॉर्मूला तो याद है पर कब अप्लाई करते सर ये याद नहीं आ रहा। तीसरा फॉर्मूला जो परम्यूटेशन का बाप ऑफ ऑल फॉर्मूला है, इन तीनों में सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट यही है। ये फॉर्मूला है बेटा NPR upon factorial of repeated objects, factorial of repeated ऑब्जेक्ट्स, ठीक है, ये सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है, मैं बताऊंगा अभी आपको सारी चीजें बताऊंगा, आराम से बताऊंगा, ठीक है। सर कौन सा फॉर्मूला कब लगता है ये नहीं पता हमें, बस हमें ये पता है कि फॉर्मूले हम तो, हम तो हमने फॉर्मूले तो रट लिए सर। ये नंबर ऑफ परम्यूटेशन के तीन फॉर्मूलेज हैं, नंबर ऑफ परम्यूटेशन, ठीक है, परम्यूटेशन। सर बता तो दो कब कौन सा लगेगा, इसमें कौन सा लगेगा, बताता हूं, सुनो ध्यान से सुनना बच्चों। क्या यहां हमें यह दिया गया है कि रिपीटेशन अलाउड या repetition not allowed? No sir, कोई फॉर्मूला नहीं दिया। ध्यान से सुनो बेटा, रिपीटेशन इज अलाउड नहीं दिया सर, रिपीटेशन नॉट अलाउड नहीं दिया सर। ध्यान रखना ये जो प्यारा सा क्यूट सा फॉर्मूला है ना, सबसे छोटा, हाँ सर, ये सबसे कम यूज होता है, सबसे छोटा फॉर्मूला सबसे कम यूज होता है, बहुत रेयर यूज है इसका। क्यों? क्योंकि ये तब यूज होता है बेटा, ध्यान से सुन लो, when repetition is allowed, when repetition is allowed, R E P E T I T I O N, repetition is allowed, ठीक है सर। और जब रिपीटेशन अलाउड होगी तो वो क्लियर लिखकर देंगे कि भैया रिपीटेशन इज अलाउड। तो जब यहां कुछ लिखकर ही नहीं दिया रिपीटेशन के बारे में कि कुछ रिपीट हो रहा है कि नहीं, तो हम ये वाला फॉर्मूला को किक कर देंगे, हमें ये यूज नहीं करना है, ठीक है सर। नेक्स्ट, ध्यान से सुनो सर, यहां रिपीटेशन नॉट अलाउड ये भी नहीं लिखा। अब हम कंफ्यूज हैं सर, ये वाला यूज करें कि ये वाला? आओ तुम्हें बताता हूं, बहुत सिंपल सी बात है बेटा, आपको सबसे पहले पूरे वर्ड में प्रेजेंट लेटर्स गिनने हैं। जो आपको दिया गया है शब्द, ठीक है सर, उसको आपको लेटर्स गिनना है। कितने लेटर्स हैं? एक दो तीन चार पांच छह सात आठ नौ, तो आपने लिख दिया नाइन लेटर्स हैं। और जो आपको नंबर ऑफ लेटर्स दिए होते हैं उनको हम नंबर ऑफ ऑब्जेक्ट्स बोलते हैं। ये ऑब्जेक्ट्स हैं, लेटर्स आर ऑब्जेक्ट्स। तो जितने ऑब्जेक्ट्स आपको दिए हैं बेटा वो एन होता है। जितने ऑब्जेक्ट्स आपको आपके क्वेश्चन में दी गई स्पेलिंग में या वर्ड में दिए गए हैं वो एन होता है, ठीक है सर, क्लियर है? हाँ क्लियर है। अब हमें परम्यूटेशन ढूंढना है। क्या इन्होंने ये लिखा कि भैया इस पूरी स्पेलिंग में जो लेटर्स हैं उसमें से तीन लेटर के वर्ड्स बनाओ या पांच लेटर्स के वर्ड्स बनाओ या दस लेटर के वर्ड्स बनाओ, कुछ भी नहीं दिया इनने। अच्छा, बनाने वर्ड्स हैं, नंबर ऑफ परम्यूटेशन का मतलब है इनके लेटर्स को इधर उधर करो, अरेंजमेंट्स बनाओ। पर कितने लेटर्स सर? चार लेटर्स लेना है क्या एक साथ? सर पांच लेटर्स लेना है क्या एक साथ? क्या आठ लेटर्स लेना है क्या एक साथ? कुछ भी नहीं दिया। जब कुछ भी नहीं दिया तो समझ जाओ नौ के नौ लेटर्स को एक साथ लेना है। नौ लेटर्स दिए ना इलाहाबाद की स्पेलिंग में, हाँ सर, तो इस वर्ड में कितने लेटर्स हैं? नौ, तो नौ के नौ लेटर्स एक साथ लेना है। जब कुछ दिया ही नहीं है कि कितने लेटर्स लेना है तो हमें नहीं पता। तो बेटा जितने लेटर्स हमें समझ में आए कि ओ इसमें नाइन लेटर्स हैं, इसका मतलब नाइन के नाइन लेटर्स को ही इधर उधर करना है, अरेंजमेंट्स बनाना है। तो हमें समझ में आ गया हमारे क्वेश्चन में हमें कितने लेटर्स के वर्ड्स बनाना है, नाइन लेटर्स के ही वर्ड्स बनाने हैं। तो जो आर आया बेटा वो क्या आया? नाइन। आर कितना आया दोस्त? नाइन।
इतना क्लियर है? हाँ ठीक है। जो स्पेलिंग दी है, वर्ड दिया है, उसमें कितने लेटर्स हैं? नाइन, वो एन हो जाएगा। कितने लेटर्स की स्पेलिंग्स बनानी है, वर्ड्स बनाने हैं? सर कुछ नहीं दिया तो नाइन लेटर्स की ही वर्ड्स बनाने हैं, तो आर हो गया नाइन। ठीक है सर। अब यहां पर अपन को देखना है क्या कोई ऑब्जेक्ट रिपीट हो रहा है, ये सबसे इंपॉर्टेंट है, सबसे इंपॉर्टेंट है। मतलब क्या ए रिपीट हो रहा? हाँ सर, ए देखो एक यहां है, एक यहां है सर, एक यहां है, ठीक है, और एक यहां। इसका मतलब ए कितनी बार रिपीट हो रहा है बेटा? ए फोर टाइम्स रिपीट हो रहा है, फोर टाइम्स, ठीक है सर। ओके, कुछ और रिपीट हो रहा है क्या सर? देख ले, एल रिपीट हो रहा है सर, एल। तो सर एल एक बार है और दो बार है, तो सर एल कितनी बार है बेटा? एल दो बार है, ये और ये, और है क्या? नो सर। तो एल कितनी बार रिपीट हो रहा है बच्चा? एल हो रहा है टू टाइम्स, ठीक है। कुछ और रिपीट हो रहा है क्या? एच नहीं सर, बी नहीं सर, डी नहीं, डी और तो नहीं है, नहीं है सर, एच नहीं है सर, बी नहीं है, ठीक है। ए और एल रिपीट हो रहा था। जब भी आपके दिए हुए वर्ड में ऑब्जेक्ट्स अलग अलग ना हो, ऑब्जेक्ट्स अलग अलग कहां है सर? रिपीट हो रहे हैं, देखो ए है, ए है, ए, ये अलग अलग कहां है? The objects are not distinct. मैंने क्या बोला? मैंने बोला ऑब्जेक्ट्स आर नॉट डिस्टिंक्ट. अपन ने यहां हेडिंग डाली कि सर यहां ऑब्जेक्ट्स यानी लेटर्स अलग अलग नहीं है, objects are not all distinct, are not all distinct, सारे अलग अलग नहीं है, not all distinct, all objects are not distinct, ठीक है। जैसे ही ये हेडिंग मिल गई, ये वाला फॉर्मूला आ जाएगा। This is the formula we have to use. जी हां, यही तो बात है बेटा कि अगर आप समझ गए अच्छे से, आपने मेरे प्रीवियस वीडियोस देखे तो आपको टेंशन ही नहीं होगी, आराम से समझ जाओगे, कैलकुलेट कर लोगे, ठीक है। तो चलो सर शुरू करते हैं। तो हम समझ गए, पहले हमें एनपीआर निकालना पड़ेगा। एनपीआर, अगर सिर्फ एनपीआर निकाल के छोड़ देंगे तो बेसिकली फिर तो हम ये फाइंड कर रहे हैं, जबकि गलत है, ये थोड़ी ना होगा। अगर all objects are not distinct, ये टॉपिक तुमने पकड़ लिया कि यार दिए हुए वर्ड में जो ऑब्जेक्ट्स हैं, जो लेटर्स हैं, वो अलग अलग, सारे अलग अलग नहीं है, तो ये वाला लगेगा बेटा, खत्म, ये फॉर्मूला आएगा। सब अलग अलग होते तो ये वाला फॉर्मूला डालते, बस खत्म, ठीक है, डन सर। तो एनपीआर निकालो पहले। एनपीआर क्या होता है बेटा? N factorial upon N minus R factorial. अब एन क्या है बेटा? एन है नाइन, तो nine factorial upon nine minus R क्या है? नाइन, ठीक है सर, नाइन माइनस नाइन और फिर फैक्टोरियल। सर ये हुआ nine factorial upon zero factorial. Zero factorial बेटा वन होता है, मैं फिर बोल दे रहा हूं, तो ये आया बेटा nine factorial upon one which is nothing but nine factorial only. तो ये एनपीआर क्या आया बेटा? Nine factorial. अब इधर ही अगर आंसर छोड़ दोगे गलत माना जाएगा, अगर आपने यही आंसर छोड़ दिया तो आपने पता इसके हिसाब से आंसर निकाला। और ये फॉर्मूला और ये फॉर्मूला सिर्फ तब लगता जब सारे ऑब्जेक्ट्स अलग अलग हो, डिफरेंट हो, डिस्टिंक्ट हो, तब लगता है ये दोनों फॉर्मूले। नहीं है तो बेटा फिर इस पे आ जाओगे ऑटोमेटिकली, ठीक है सर। तो बेसिकली अब अपन यहां लिखेंगे बेटा number of permutation is equal to Number of permutation is equal to बेटा N P R upon NPR upon sir factorial of repeated objects, factorial of repeated objects. अब ये क्या है sir factorial of repeated objects, बताता हूं। देखो सर एनपीआर तो अपन ने निकाल लिया, 9 फैक्टोरियल आया। क्या आया एनपीआर बेटा? 9 फैक्टोरियल आया upon factorial of repeated objects. बेटा रिपीट कौन हो रहा है सर? ए रिपीट हो रहा है 4 बार, एल रिपीट हो रहा है 2 बार। तो बेटा इन्हीं के तो फैक्टोरियल्स बना के लिखना है। फैक्टोरियल किसके? रिपीटेड ऑब्जेक्ट्स के। ए रिपीट हो रहा है 4 बार, तो 4 फैक्टोरियल, ए कितनी बार? 4 बार, तो उसका फैक्टोरियल बना दो। एल कितनी बार रिपीट हो रहा है? 2 बार, तो सर 2 के आगे फैक्टोरियल लगा दो। लो भैया आंसर आ गया, इसको सॉल्व कर लेंगे, this will give us answer. 9 factorial क्या होगा बेटा? 9 फैक्टोरियल होगा 9 इंटू एट, आपको पता ही है फैक्टोरियल कैसे ओपन करते हैं, 7 into six into five into four पे रुक जाओ बस, 4 पे, into three into two into one नहीं लिखेंगे। और जब हम पूरा का पूरा एक्सपेंड नहीं करते हैं, 9 फैक्टोरियल को वैसे लिखना चाहिए 9 into eight into seven into six into five into four into three into two into one, one तक लिखना चाहिए। लेकिन अगर आप बीच में कहीं रुक रहे हो तो आपको फैक्टोरियल पे रुकना पड़ेगा फिर, ठीक है, डन सर। अपॉन बेटा 4 factorial into two, 4 factorial into two, 2 factorial is two into one, है ना, 2 फैक्टोरियल अपना 2 इंटू 1 है। चलो सर काटा पीटी, हाँ यार 4 फैक्टोरियल से 4 फैक्टोरियल गया, 2 से बेटा इसको काट देते हैं, 2 से लेटेस्ट कट, अ, 8 को कर देते हैं, 2 4 जा 8, ठीक है। जो अपना आंसर आएगा बेटा वो इनका मल्टीप्लाई, नीचे तो 1 बचा, आंसर आएगा बेटा 9 into four into seven into six into five, ठीक है, डन सर। तो 5 6 जा 30, ठीक है, 5 6 जा 30, 4 3 जा 12, 120, 63 into one twenty, sixty three into one twenty, answer आने वाला है 12 3 जा 36 की 6, 3 कैरी, 12 6 जा 72, 73, 74, 75, बेटा ये आंसर आया 7560। मैं चाहता हूं कि बेटा हर क्वेश्चन को अपन डीपली समझें, ऐसा नहीं है कि बस हवा हवा में बेटा ऐसा ऐसे होगा, बेटा ये फॉर्मूला लगेगा, बेटा ऐसा बेटा वैसा, नहीं, ऐसा नहीं करना है बेटा अपन को, अपन को हर एक क्वेश्चन अच्छे से करना है, मतलब डीपली करना है, ठीक है, डन सर। आगे चलते हैं बेटा, इसको इरेज करते हैं, एग्जाम्पल नंबर 10 समझते हैं। I am erasing this, ji sir, I am again erasing this, इसको इरेज करते हैं और ये है एग्जाम्पल नंबर 10 हमारे सामने, ठीक है sir. Okay, how many 4 digit numbers can be formed by using the digits 1 to 9? हमें कौन कौन सी डिजिट्स यूज करनी है बेटा? 1 से लेकर 9, 1 ठीक है, 2 ठीक है, 3 ठीक है, 4 ठीक है, 5 6 7 8 और 9, बस यही डिजिट्स हम यूज कर सकते हैं, ठीक है, डन सर।
If repetition of the digits is not allowed, repetition allowed नहीं है, ठीक है, ध्यान से सुनो, बहुत ध्यान से सुनना जी सर। देखो हमने सबसे पहले परम्यूटेशन का फॉर्मूला पढ़ा था एन पी आर, जो होता है बेटा n factorial upon n minus r factorial, ये होता है, ठीक है। एक बात ध्यान रखना, ये कब होगा, ये फॉर्मूला सिर्फ तब लगेगा जब पहली चीज सारे ऑब्जेक्ट्स जो आपको दिए गए हैं वो अलग हों, डिस्टिंक्ट हों। 1 2 3 4 5 6 7 8 9 सब अलग अलग हैं sir, every object given is different. ये हमें ऑब्जेक्ट्स दिए गए हैं ना, ये नंबर्स जो दिए गए इन्हीं को हमने ऑब्जेक्ट्स बोल दिया सर, ये हमें गिवन है, क्या है बेटा, ये हमको गिवन है, ठीक है। These objects are given, क्या सब अलग है? हाँ सर सब अलग है, ठीक है। तो ऑब्जेक्ट्स हमें दिए गए वो अलग हैं, और रिपीटेशन अलाउड ना हो, और रिपीटेशन अलाउड ना हो, ये कब लगेगा बेटा, ये तब लगेगा, ये तब लगेगा दोस्त, कब, जब all objects are distinct, all objects जो हमें दिए गए हैं, ऑल ऑब्जेक्ट्स आर डिस्टिंक्ट, सब अलग अलग हो, ठीक है सर, है ना। And and repetition is not allowed, और रिपीटेशन अलाउड ना हो, रिपीटेशन इज नॉट अलाउड। अच्छा, अब जहां पर यह फॉर्मूला लग सकता है वहां उस क्वेश्चन को हम फंडामेंटल प्रिंसिपल ऑफ काउंटिंग से भी कर सकते हैं। बताता हूं, देखो, चलो फंडामेंटल प्रिंसिपल ऑफ काउंटिंग से करें पहले। बेटा कितने लेटर्स, कितने डिजिट्स, 4 डिजिट्स के नंबर बनाने हैं, ठीक है। ये मैंने 4 डिजिट बना ली, ठीक है। अब यहां पर अपन क्या लिख सकते हैं, इनमें से कोई भी नंबर लिख सकते हैं, कोई भी डिजिट लिख सकते हैं, 1 लिख दो, 2 लिख दो, 4 लिख, कोई भी लिख दो, ठीक है सर। तो इसका मतलब इस पहले वाले नंबर के पास, पहले वाले ब्लैंक के पास पूरे कितने, आ, कितने ऑप्शंस हैं, 1 2 3 4 5 6 7 8 9, 9 ऑप्शंस हैं, 9, टोटल 9 ऑप्शंस हैं। तो हमने लिख दिया सर इसके पास टोटल 9 ऑप्शंस हैं। Repetition is not allowed, not allowed का मतलब है अगर मान के चलो 4 इधर आ गया, अब 4 इनमें नहीं आएगा तो 4 कट जाएगा, रिपीटेशन अलाउड नहीं है। इसका यही मतलब है कि यहां जो आ गया वो अब यहां नहीं आ सकता, समझ गए। वो तो मैंने तो एग्जाम्पल के लिए ले लिया 4, नहीं तो कोई भी आ सकता, ठीक है सर। अब देखो इनमें से कोई एक नंबर यहां बैठ गया तो कितने बचे, 8। अभी टोटल 9 नंबर्स थे, 9 डिजिट्स थी, अब 8 डिजिट्स बची। बेटा इस वाले बच्चे के पास, इस वाले ब्लैंक के पास कितने ऑप्शंस है सर, 8 ऑप्शंस हैं। अब 9 ऑप्शंस नहीं है इसके पास, रिपीटेशन अलाउड नहीं है। रिपीटेशन अलाउड नहीं है मतलब इनमें से कोई तो एक यहां आ गया होगा, और जैसे ही कोई यहां से हटके यहां आया तो बेटा रिपीटेशन अलाउड नहीं है, मतलब अब वो यहां पर नहीं है मौजूद, अब वो गया। तो कितने बचे होंगे, 8। तो इसको फिल करने के लिए हमारे पास 8 ऑप्शंस हैं।
अब जब यहां भी एक कोई आ गया तो कितने बचे होंगे भैया? यहां इन पूरे नौ लेटर्स में से, नौ नंबर्स में से, डिजिट्स में से एक यहां आ गया और एक यहां आ गया, तो मतलब नौ नहीं बचे, अब अब सात डिजिट्स बची हैं, क्योंकि रिपीटेशन अलाउड नहीं है। जो यहां आ गया वो यहां नहीं यूज हो सकता, तो सात बची। अब सेवन बची तो सेवन में से समझना, इस वाले ऑप्शन को, इस वाले ब्लैंक को फिल करने के कितने ऑप्शन है सर? सेवन ऑप्शन है हमारे पास, अब सेवन डिजिट्स है भाई। इसको फिल करने के लिए पूरे नौ नंबर्स थे तो कोई भी रख दिया एक, कितने बचे? आठ, क्योंकि रिपीटेशन अलाउड नहीं है। इसको फिल करने के लिए आठ ऑप्शंस थे, एक तो चला गया ना, तो आठ ऑप्शंस थे, आठ लिख दिया, फिर सात बचे। अब जब यहां भी एक नंबर, एक डिजिट फिल हो गई होगी, एक इधर आ गई, एक इधर, एक इधर, टोटल नौ डिजिट्स थी, नौ में से एक दो तीन, तीन डिजिट्स तो भैया यहां भर गई। अगर कोई तीन डिजिट्स यहां भर गई, फिल हो गई, तो भैया वो तीन डिजिट्स अब यहां नहीं आ पाएंगी, तो नौ में से तीन डिजिट्स तो यहां चली गई, बेटा बची कितनी? सिक्स। तो इसको फिल करने के लिए हमारे पास टोटल सिक्स डिजिट्स हैं, यानी सिक्स ऑप्शंस है। अब प्रिंसिपल जो है, फंडामेंटल प्रिंसिपल ऑफ काउंटिंग, वो ये कहता कि अगर सबको फिल करना है तो मल्टीप्लाई करो, मल्टीप्लाई कर दो nine into eight into seven into six, तो आंसर क्या आएगा? Nine into eight into seven into six. So let us see answer क्या आता है, ठीक है। नाइन एट ज़ा seventy two, seven eight seven seven six ज़ा फोर्टी टू, ठीक है, तो टू टू ज़ा फोर, टू सेवन ज़ा फोर्टीन, ठीक है सर, है ना, <clears throat> फोर टू ज़ा एट, फोर सेवन ज़ा ट्वेंटी एट, ठीक है, आराम से करते हैं, ठीक है सर। ट्वेल्व की two one carry three zero two four, बेटा ये आया आंसर, ठीक है, three zero two four. Forty twenty eight two eighty, ठीक है, टू एट जीरो जीरो और सेवेंटी टू, तो सेवेंटी टू यानी one forty four, two eight zero zero और वन फोर्टी फोर। अरे रुक जाओ जरा, ऐसे कर लेते हैं ना यार, seventy two into forty plus two, तो सेवेंटी टू, ठीक है, तो फोर टू एट, टू एट एट जीरो है ना, टू एट एट जीरो, ठीक है, plus one forty four, four two one carry zero three, three zero two four सही आया यार, है ना, three zero two four is correct. तो बेटा आंसर आ गया थ्री जीरो टू फोर। सर पर हमें फॉर्मूले से करना है, तो ये तो बेटा बेटा ये किससे करा ये हमने, ये किससे करा, ये करा हमने by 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 fundamental principle of counting, FPC, fundamental principle of counting से करा। लेकिन अगर फॉर्मूले से करना है तो लिखेंगे बेटा by formula, by using formula, ठीक है, फॉर्मूले से कर दो।
तो सर फॉर्मूले से कैसे करेंगे? इजी है यार, फॉर्मूला में पता है, फॉर्मूला लगता है बेटा जब हमारे पास दिए हुए ऑप्शन, दिए हुए क्वेश्चन में जो जो भी चीजें दी गई हैं वो अलग अलग हो, सब अलग है, वन टू थ्री फोर, कोई भी ऑब्जेक्ट जो है वो डिफरेंट, सब डिफरेंट है। तो जब ऑल ऑब्जेक्ट्स आर डिफरेंट हो, रिपीटेशन अलाउड नहीं हो, तो ये एनपीआर वाला फॉर्मूला लग जाएगा, यानी एनपीआर दैट इज बेटा n factorial upon n minus r factorial. अब एन क्या है? एन का मतलब होता है कितने नंबर्स दिए, कितनी डिजिट्स दी गई हैं। सर एक दो तीन चार पांच छह सात आठ नौ, तो बेटा एन नाइन है अपॉन आर का मतलब क्या होता है? आर का मतलब है भैया क्वेश्चन आपसे कितने लेटर्स या कितने नंबर्स लेने को कह रहा है। क्वेश्चन कह रहा है how many four digit numbers, चार, तो आर फोर हो गया बेटा। Nine minus four, nine minus four solve कर देंगे, nine factorial upon five factorial. Sir nine factorial को एक्सपेंड करेंगे पर वन तक नहीं करेंगे, nine into eight into seven into six into five. अब मैं into four into two into three ये सब नहीं लिखना चाहता हूं, तो अगर मुझे पूरा वन तक नहीं जाना है तो इस पे फैक्टोरियल लगाना पड़ेगा आखिरी वाले पे, अपॉन फाइव फैक्टोरियल। बेटा यहां पर अपन फाइव फैक्टोरियल से फाइव फैक्टोरियल को कट कर देंगे, nine into eight into seven into six, nine into eight into seven into six, answer क्या आएगा? Three zero two four, three zero two four answer आएगा कि भैया फोर डिजिट्स के, फोर डिजिट के थ्री जीरो टू फोर नंबर्स बन सकते हैं। This is our answer of second, मतलब नेक्स्ट वाला example. Done, yes sir. Example number बेटा आप चलते हैं अपन नेक्स्ट, यानी कि एग्जाम्पल नंबर इलेवन पे। इसको जल्दी से इरेज करेंगे बेटा। ये रहा हमारा एग्जाम्पल नंबर इलेवन। चलो पढ़ते हैं बेटा क्या कह रहा है। How many numbers lying between hundred and one thousand. पहली चीज पकड़ो, सबसे पहला पॉइंट क्या सर? बिटवीन हंड्रेड एंड थाउजेंड। इसका क्या मायना हुआ, क्या मतलब हुआ इसका, ध्यान से सुनना sir. Between hundred and thousand, sir इसका मतलब ध्यान से सुनना सर, जी सर, अगर हम इसको ध्यान से पढ़ें तो हमें समझ में आएगा कि ग्रीन कलर से लिख रहा हूं, हंड्रेड और वन थाउजेंड के बीच वाले, हंड्रेड और वन थाउजेंड नहीं, हंड्रेड से आगे और वन थाउजेंड से पीछे। हंड्रेड से आगे अगर हम चले तो हमें मिलेगा हंड्रेड एंड वन, हमें मिलेगा हंड्रेड एंड टू, हमें मिलेगा हंड्रेड एंड थ्री, हमें मिलेगा hundred and four, dot dot dot, one thousand. देखो वन थाउजेंड नहीं, हंड्रेड और वन थाउजेंड के बीच के, तो वन थाउजेंड नहीं आएगा, वन थाउजेंड से पीछे जो है वो है नाइन हंड्रेड एंड नाइनटी नाइन। बेटा हमें इन वाले नंबर्स में से ही नंबर्स लेने हैं, ठीक है, सुनते जाना जी सर। ये तो एक चीज हो गई, ये अलग है, इसको अलग हटा दो, ठीक है, डन। अब यहां पर एक चीज समझ में आई कि हमें जो डिजिट्स दी गई हैं can be formed with the digits zero one, जल्दी से लिखते हैं सर, ठीक है, zero one two three four and five. सारी डिजिट्स जो हमें दी गई हैं बेटा वो डिफरेंट है, सब डिस्टिंक्ट है, all the objects given are distinct, ठीक है, ध्यान से सुनना जी सर।
If the repetition of the digit is not allowed, repetition allowed नहीं है। अब मेरी बात सुनो, इन्होंने कहा कि इन डिजिट्स का इस्तेमाल करके नंबर्स बनाओ। कौन से नंबर्स बनाना है, ध्यान से सुनो। इन डिजिट्स का इस्तेमाल करके नंबर्स बनाओ और वो नंबर्स 100 और 1000 के बीच वाले हों। अगर तुम थोड़ा सा कॉमन सेंस यूज करोगे बेटा तो 100 और 1000 के बीच वाले जो नंबर्स हैं, जैसे ये है, ठीक है, कोई भी नंबर जो 100 और 1000 के बीच में आता है, जैसे ये एक नंबर है, ये एक नंबर है, ये एक नंबर है, ये एक नंबर, ये सारे कौन है? ये सारे थ्री डिजिट नंबर्स हैं। कौन से नंबर्स हैं बेटा? ये सारे थ्री डिजिट नंबर्स हैं। कौन से नंबर्स हैं सर? थ्री डिजिट नंबर्स हैं, ठीक है। तो इसका मतलब बेटा ये हमसे पता क्या पूछ रहा, how many numbers, how many three digit numbers lying between 100 and 1000 can be formed using these digits when the repetition is not allowed. सुनो, हमें समझ में आ गया कि यार खेल जो है ना वो तीन डिजिट नंबर्स का है। कितनी डिजिट नंबर्स का है? तीन डिजिट, क्योंकि 100 और 1000 के बीच में जितने भी नंबर्स आते हैं वो तीन डिजिट वाले होते हैं, ठीक है। सुनते जाना जी सर। अब हमें तीन डिजिट के नंबर्स बनाना है, सुनते हैं ना। पहले अपन वो तरीका अपनाएँगे जो सारे बच्चे गलत कर देते हैं, पहले अपन गलत करेंगे और फिर गलत करके उसी को सही करेंगे, अपन उसी में करेक्शन करेंगे। देखो कैसे, सुनते हैं ना जी सर। अब हमें तीन डिजिट के नंबर्स बनाना है, तो हमने पता क्या कहा, हमने कहा कि यार इसको फंडामेंटल प्रिंसिपल ऑफ काउंटिंग से करेंगे अपन, ठीक है। तो मैंने कहा यार इसके अंदर कितने ऑप्शंस है, इसको कितने, नो रिपीटेशन, रिपीटेशन अलाउड नहीं है। और सर तो एक दो तीन चार पांच छह, छह ऑप्शंस है, हम यहाँ छह में से कोई भी फिल कर सकते हैं। इसका मतलब इसके पास छह ऑप्शंस है, ठीक है। ध्यान से सुनना सर जी सर। इसके पास कितने ऑप्शंस है? अच्छा, इनमें से कोई भी अगर एक डिजिट उठ के यहां आ गई तो अब वो यूज नहीं हो सकती क्योंकि रिपीटेशन अलाउड नहीं है। तो सर अगर इन छह में से इधर कोई आ गया तो कितने बचे होंगे? पांच। उन पांच में से हम यूज कर सकते हैं इसको फिल करने के लिए। तो इसको फिल करने के लिए कितने ऑप्शंस है बेटा? पांच ऑप्शंस है। कितने हैं? पांच, ओनली पांच, ठीक है। अब जो पांच बचे थे उनमें से भी एक डिजिट यहां लिख दी तो अब कितने बचे? चार। कितने ऑप्शंस बचे? चार, क्योंकि रिपीट नहीं कर सकते तो अपन को जो भी डिजिट अपन यहां रखेंगे उसको हटाना पड़ेगा, उसको अब आप यूज नहीं कर सकते। तो अब बचे चार, भाई इन छह में से एक यहां चला गया, गया, इन बचे पांच, पांच में से एक यहां आ गया, गया, तो अब बचे चार डिजिट्स। इसको फिल करने के लिए हमारे पास चार डिजिट्स यानी चार ऑप्शंस हैं और fundamental theorem of principle for multiplication लगेगा, यानी कि इन तीनों को भरना है, तीनों को फिल करना है। तो इन तीनों को मल्टीप्लाई कर देंगे बेटा, six into five into four, six five जा, सिक्स फाइव जा थर्टी, थर्टी फोर जा वन ट्वेंटी, तो ये कितना आया? One twenty, one twenty. अब हम यहां वन ट्वेंटी निकाल के खुश हो जाएंगे, बच्चे खुश हो जाएंगे और कह देंगे सर ये आंसर है गलत, ये आंसर नहीं है। अगर ये आंसर होता तो फिर क्या ही बात थी बेटा।
बेटा इसमें एक बहुत बड़ी गड़बड़ हुई है। अब वही बात है ना कि बच्चे खुश हो जाएंगे और बच्चे यहां करके 120 लिख देंगे, आंसर आ गया कि सर इसके परम्यूटेशन 120 है, यानी 120 numbers lying between this this, answer छोड़ देंगे। सुनो एक गड़बड़ क्या हुई इसमें हम बताते हैं। ये जो 120 है ना, हाँ सर, इसके अंदर ध्यान से सुनना, इसके अंदर वो नंबर्स भी मौजूद हैं जो यहां जीरो से शुरू होंगे। सुन लो गौर से, मैंने क्या कहा, मैंने कहा कि इस वाले ब्लॉक को, इस वाले ब्लैंक को अपन इन छह के छह डिजिट्स में से किसी भी डिजिट से भर सकते हैं। यही बोला था ना? हाँ सर यही बोला था। तो मैंने छह लिख दिया कि भैया सिक्स ऑप्शंस हैं इस ब्लैंक को फिल करने के। लेकिन अगर आप कॉमन सेंस लगाओगे थोड़ी सी तो छह के छह में से जीरो भी है। हाँ सर, अगर मैंने तीन डिजिट में जीरो से फिल करा, जीरो समथिंग समथिंग, अगर मैंने जीरो से फिल करा, मैंने तीन डिजिट का नंबर बनाया, मैंने एक तीन डिजिट का नंबर बनाया, ध्यान से सुनना जी सर, मैंने एक तीन डिजिट का नंबर बनाया और इस तीन डिजिट के नंबर में मैंने सबसे पहले जीरो लिख दिया। तो यार जीरो के बाद मैं कुछ भी लिख दूं, टू और फोर लिख दूं, जीरो के बाद मैं कुछ भी लिख दूं, फाइव और फाइव और थ्री लिख दूं, ऐसा लिख दूं, जीरो के बाद जीरो, फाइव और थ्री, कुछ भी लिख दूं, बेटा ये तीन डिजिट का नंबर है ही नहीं है, ये तो दो डिजिट का नंबर है और ये नंबर हंड्रेड और थाउजेंड के बीच में भी नहीं आएंगे। तो सुन लो गौर से, क्या सर बेटा यहां जो अपना 120 आंसर आया है ये आंसर नहीं है, इस 120 नंबर्स में वो नंबर्स भी छुपे हुए हैं जो नंबर्स जीरो से शुरू हो रहे हैं, क्योंकि हमने इस ब्लैंक को फिल करने के लिए सारे ऑप्शंस गिन लिए कि भैया छह ऑप्शंस हैं इसको गिनने के लिए। मतलब मैंने कह दिया पूरे छह के छह डिजिट से मैं यहां भर सकता हूं, जीरो भी भर सकता हूं, वन भी, टू भी, थ्री भी। भाई वन से भर दो बढ़िया है, टू से फिल कर दो, थ्री से कर दो, फोर से कर दो, फाइव से कर दो, सब बढ़िया है। लेकिन यार जीरो से फिल कर दिया जो हमने, देखो पूरे छह के छह लेने का मतलब है भैया इसके पास छह ऑप्शंस है, मतलब छह की छह डिजिट्स में से कोई भी फिल कर सकते हैं। तो मैंने जीरो को भी इंक्लूड कर लिया और जीरो से शुरू होने वाले नंबर्स भी मैंने इंक्लूड कर लिए कि भैया यहां आएंगे। अब सुनो तुम मेरी बात, क्या सर ध्यान से सुनना जी सर, अगर मैं तुमसे कहूं कि बेटा ये 120 जो नंबर्स हैं उसमें क्या है, this contains, मैं तुमसे बहुत इंपॉर्टेंट बात बोल रहा हूं, this contains, this contains those numbers also, those numbers also, ये उन नंबर्स को भी अपने अंदर समाये हुए हैं। 120 नंबर्स जो हैं इसमें वो नंबर्स भी हैं, this contains those numbers also which starts with zero, which starts with zero, जो जीरो से स्टार्ट हो रहे हैं, like which starts with zero, like, ध्यान से सुनना बेटा जी sir, like dash dash dash, ठीक है, लाइक, अरे भैया जल्दी से आ जाओ, like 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 zero something something, and we know that zero से स्टार्ट होने वाला नंबर हंड्रेड और वन थाउजेंड के बीच का नंबर हो ही नहीं सकता, है ना। आगे लिखना पड़ेगा and, and these numbers and these numbers, ये these numbers do not lie, do not lie between hundred and thousand. भैया हंड्रेड एंड थाउजेंड के बीच में ये लाई नहीं करेंगे, तो मतलब अब हमें ये नंबर जो जीरो से लेकर जीरो से शुरू हो रहे हैं, zero, zero one two, zero three four, zero five four, जो भी है, ये जीरो से शुरू होने वाले नंबर थ्री डिजिट के जिनको हम बोल रहे हैं, हमें इनको यार हटाना पड़ेगा। एक सौ बीस में से हमें उन नंबर्स को हटाना पड़ेगा जो जीरो से शुरू हो रहे हैं। आओ इनको निकालते हैं, ये कितने हैं, ठीक है, डन सर। चलो भैया डैश डैश डैश, अब यहां हमने जीरो को फिक्स कर दिया, जीरो रहेगा, ठीक है सर, ध्यान से सुनना जी, जी सर, जीरो यहां फिक्स हो गया, ठीक है, ध्यान से सुनिए जी सर। हम इनमें से जीरो को यहां फिक्स कर चुके, इन दोनों जगह में जीरो नहीं आ सकता, हां सर सही बात है, तो जीरो गया, हां सर खत्म। इस वाले को हम कितने ऑप्शंस दे सकते हैं सर, एक दो तीन चार पांच, पांच डिजिट्स में से किसी को भी फिल कर सकते हैं। तो मैं अगर कहूं इसमें कितनी डिजिट्स आ सकती हैं, तो आप कहोगे सर इसके पास पांच ऑप्शंस हैं, फाइव ऑप्शंस are there, five आप वन भर सकते हैं, यहां टू फिल कर सकते हैं, थ्री कर सकते हैं, फोर कर सकते हैं, फाइव कर सकते हैं, ठीक है भाई। अच्छा अगर टू आ गया यहां या वन आ गया, क्योंकि जीरो तो यहां फिक्स हो गया भाई, यहां लिख देते हैं अपन सर जीरो तो फिक्स हो गया, ये तो फिक्स है, ठीक है, this is fixed, ठीक है, जीरो तो अपना फिक्स है, ठीक है। तो जीरो गया, यहां पर पांच नंबर्स वन टू थ्री फोर five, इनमें से कोई एक नंबर यहां आ गया, कोई एक डिजिट यहां आ गया, वो भी गया, रिपीटेशन अलाउड नहीं है। तो अब इसको फिल करने के लिए चार और अपने पास डिजिट्स बची, बस जीरो गया, एक डिजिट और गई, टोटल छह में से दो डिजिट चली गई, कितनी बची, चार। तो चार डिजिट्स यहां हम फिल कर सकते हैं सर, है ना। इसको फिल करने के लिए हमारे पास कितने चॉइसेस हैं, चार, ठीक है, डन सर। तो टोटल चॉइस यहां कितनी बनी बेटा, टोटल चॉइस बनी फाइव फोर जा ट्वेंटी, फाइव फोर जा ट्वेंटी। तो ये आया बेटा ट्वेंटी, मतलब जीरो से शुरू होने वाले, जीरो से शुरू होने वाले कितने नंबर है, ट्वेंटी, जो यहां पर भी इंक्लूडेड हैं। तो अब हमारा जो मेन आंसर आएगा वो क्या आएगा सर, हमारा मेन आंसर आएगा वन ट्वेंटी में से वन ट्वेंटी नंबर्स जिसमें जीरो से शुरू होने वाले नंबर्स भी हैं, हमें उनमें से जीरो से शुरू होने वाले बीस नंबर्स हटाने पड़ेंगे, माइनस करना पड़ेगा, तब जाके हमारा आंसर आएगा बेटा hundred. This is our perfect answer.
ठीक है, this is our perfect answer. Correct है? हाँ सर बिल्कुल करेक्ट है। मजा आ गया है ना सर, मजा आ गया। अब तुमको एक शॉर्टकट बताता हूं, अब तुमको इसको करने का एक शॉर्टकट तरीका बताता हूं, और वो तरीका बेसिकली इजी है, इससे आसान है, जल्दी हो जाएगा, लेकिन उस तरीके को दिमाग में रखने के लिए आपको थोड़ा सा अच्छे से फोकस के साथ सुनना पड़ेगा। और वो क्या है सुनो, समझ लो कि हमारे पास ये क्वेश्चन शुरू कर रहे हैं अपन, है ना, अपन शुरू कर रहे हैं, ठीक है। हमारे पास जीरो है, वन है, टू है, थ्री है, फोर है और फाइव, ये हमारे पास छह डिजिट्स हैं, ठीक है। सुनते जाना जी सर। अपन को पता है कि तीन डिजिट के नंबर्स हमें बनाना है। दूसरा तरीका बता रहा हूं बेटा ये, ठीक है, this is method number two, आप कह सकते हो this is method number two, और ये आना चाहिए मेरे हिसाब से, तो ये भी आना चाहिए आपको, ठीक है। डन सर, एम टू मतलब मेथड नंबर टू, और ये हो गया अपना एम वन यानी मेथड नंबर वन, ठीक है। अब सुनते जाना जी सर। The question is, तीन डिजिट के नंबर्स, वो नंबर्स बनाने हैं जो हंड्रेड और थाउजेंड के बीच में आ जाए, मतलब one zero one, one zero two, one zero three, ऐसे टाइप के नंबर्स बनाने हैं, ठीक है। तो क्या कोई नंबर जीरो से शुरू होगा? नहीं होगा सर, जीरो से शुरू नहीं होगा। तीन डिजिट के नंबर्स अगर बनाना है तो नंबर जीरो से शुरू होगा ही नहीं, तो हम समझ गए यहां पर जीरो नहीं आ सकता सर, यहां जीरो नहीं आ सकता। तो इस ब्लैंक को फिल करने के लिए हमारे पास कितने ऑप्शंस हैं? जीरो नहीं आ सकता सर, यहां zero is not an option. इसको शुरुआत, starting should not be with zero, नहीं तो वो तीन डिजिट का नंबर नहीं कहलाएगा, वो इनका इनमें से होगा ही नहीं। तो अब बच्चे बेटा पांच ऑप्शंस, तो हम समझ गए इसको फिल करने के हमारे पास कितने ऑप्शंस है, पांच। क्लियर है? हाँ सर। अब बेटा यहां पर ध्यान से सुनना, यहां पर अपन जीरो रख सकते हैं। देखो जीरो हटाओ, यहां तो जीरो आएगा ही नहीं, इनमें से कोई ना कोई एक डिजिट तो यहां चली गई होगी, टू हो सकता आ जाए, वन आ जाए, थ्री आ जाए, कुछ तो चला गया होगा। हाँ सर, तो टोटल सिक्स में से एक डिजिट तो यहां चली गई, तो कितने बचे? पांच डिजिट्स। अब यहां मान के चलो, फॉर एग्जाम्पल मान के चल लेते हैं बेटा कि ये टू अपन ने यहां लिख दिया फॉर एग्जाम्पल, ठीक है, जीरो तो अपन रख ही नहीं सकते यहां, ठीक है सर। तो टू जब अपन ने यहां रख दिया तो one two three four five six, six में से एक डिजिट चली गई, टोटल पांच डिजिट बची, और पांच डिजिट्स में से जीरो भी है, टू तो चली गई, रिपीटेशन अलाउड नहीं है। अब हमारे पास जीरो भी है, तो क्या हम यहां पर जीरो रख सकते हैं? बिल्कुल रख सकते हो, जीरो भी रख सकते, वन भी रख सकते, थ्री भी रख सकते, फोर भी रख सकते, फाइव भी रख सकते। तो इसको फिल करने के पांच ऑप्शंस हैं। कितने ऑप्शंस हैं बेटा? पांच ऑप्शंस हैं हमारे पास। तो अपन ने लिख दिया सर इसको फिल करने के हमारे पास पांच ऑप्शंस हैं। अब पांच ऑप्शंस में से एक लेटर या एक नंबर यहां लिख दिया तो कितने बचे? पांच में से चार नंबर्स बचे या चार डिजिट्स बची। उन चार डिजिट्स में हम यहां पर कोई भी डिजिट फिल कर सकते हैं, तो इसके पास चार ऑप्शन है। क्लियर है? हाँ सर क्लियर है। Fundamental theorem of fundamental principle of counting कहता है कि भैया तीनों को फिल करना है, अगर अगर तीनों में फिलिंग करनी है तो मल्टीप्लाई कर दो, five into five into four, five into five into four, answer आ जाएगा ट्वेंटी फाइव फोर जा हंड्रेड। लो भैया डायरेक्ट आंसर आ गया हंड्रेड।
यहां इतना किया तब हंड्रेड आया, यहां इतने से में हमारा आंसर हंड्रेड आ गया। याद रखना बेटा, इन पूरे छह के छह, इन पूरे सिक्स के सिक्स में से यहां हम, यहां हम जीरो नहीं पुट कर सकते, नो जीरो, यहां जीरो नहीं आएगा। तो फिर क्या आएगा सर? कुछ भी आ सकता है इन पांच में से, पर जीरो नहीं आएगा। तो पांच लिखा मैंने, यहां जीरो आ सकता है। इन पांच में से कोई एक यहां चला गया, इधर लिख दिया गया होगा, तो पांच में से कितने बचे? चार, और एक जीरो और है, पांच, तो टोटल पांच और बचे, पांच पोजीशंस, टोटल छह चीजें थी, छह में से जीरो तो अपन लिख ही नहीं सकते यहां, छह में से इन पांच, जीरो को हटा दो, पांच में से एक डिजिट अपन ने यहां लिख दिए, बचे चार, और जीरो भी वेट कर रहा है तो जीरो भी आ जाएगा। अब बचे पांच, पांच ऑप्शन इसके लिए हो गए। पांच में से कोई एक यहां आ गया होगा, फाइव में से कोई एक डिजिट यहां आ गई होगी, तो कितने बचे? चार डिजिट। वो चार डिजिट्स में से यहां पर कोई फिलिंग कर दो, five into five into four, answer आ गया hundred. This is your correct answer. आगे चलते हैं बेटा, moving on to next example number twelve. ठीक है, इसको इरेज कर रहा हूं मैं, ये एग्जाम्पल नंबर ट्वेल्व है बेटा। ओके, ये तो जल्दी हो जाएगा, हाँ दो है इसमें, ठीक है, सुनते जाना सर, सुनते जाना। पहले आपको एनपीआर समझा दूं मैं, ध्यान से सुनना सर। एनपीआर, जब भी आपको ऐसा कुछ लिखा हुआ मिले पी के साथ या सी के साथ, तो आपको समझ जाना है एन फैक्टोरियल आपको ऊपर लिखना है, ठीक है, और नीचे अपॉन में लिखना है N minus R, N minus R bracket में, ठीक है सर, और फैक्टोरियल। समझ में आ गई बात? यस सर। चलो फर्स्ट वाला करते हैं, ध्यान से सुनना जी सर। एन पी फाइव, तो इसको क्या लिखोगे? ऊपर एन फैक्टोरियल, ठीक है सर, अपॉन में क्या आएगा बेटा? एन माइनस फाइव फैक्टोरियल। देखो एन माइनस आर लिखते हैं, यहां लिखेंगे बेटा एन माइनस फाइव फैक्टोरियल, तो ब्रैकेट में आ जाएगा बेटा N minus five factorial is equal to forty two into बेटा N P three, N P five जैसा था वैसे ही एन पी थ्री है, तो N P three, N P three का मतलब है बेटा ऊपर आएगा एन फैक्टोरियल अपॉन बेटा नीचे आएगा एन माइनस थ्री, एन और थ्री माइनस में आ जाएंगे, एन माइनस थ्री फैक्टोरियल। बात क्लियर है? हाँ सर बात क्लियर है बिल्कुल, ठीक है, इतनी बात अपनी डन है। सुनते जाना जी सर। अब यहां सॉल्व करना है मेन, उसको बाद में सॉल्व करेंगे अपन, फर्स्ट सॉल्व कर रहे हैं पहले, ठीक है, ध्यान से सुनना जी सर। देखो बात नंबर एक ये है कि बेटा यहां भी एन फैक्टोरियल है और यहां भी एन फैक्टोरियल है, ये कट जाएगा, this can be gone, है ना, एन फैक्टोरियल को यहां अपॉन में लाएंगे तो भी कट ही जाएगा वो। तो क्या बचा हमारे पास, ध्यान से सुनो, एन माइनस थ्री फैक्टोरियल यहां आ जाएगा, एन माइनस थ्री फैक्टोरियल, ठीक है sir, upon N minus five factorial, ठीक है sir, is equal to forty two. बात क्लियर है? हाँ सर, सुनते जाओ, हर एक स्टेप आराम से समझा रहा हूं, ठीक है सर।
अब बेटा फैक्टोरियल होते क्या है, ध्यान से सुनो। जैसे मैंने आपको यहां दिया नाइन फैक्टोरियल, ठीक है, तो जैसे ही फैक्टोरियल हटता है अपन क्या करते हैं, नाइन के बाद मल्टीप्लाई करके इससे वन माइनस कर देते हैं, इससे वन माइनस कर देंगे यानी एट आ जाएगा, फिर एट से वन माइनस कर देंगे नाइन सेवन आ जाएगा, है ना। ये करते रहेंगे तब जब तक वन नहीं आ जाता। और अगर बीच में रुकना हो कि सर हमें तो यहीं रुकना है, तो इसके आगे आपको फैक्टोरियल लगाना पड़ेगा। ये बेसिक्स है, ठीक है। अब n माइनस थ्री जो है, अगर मैं n माइनस थ्री फैक्टोरियल हटाना चाहूं, सपोज मैंने फैक्टोरियल हटा दिया, मैंने कहा फैक्टोरियल हटाओ, जैसे नाइन से फैक्टोरियल हटाया तो नाइन में से वन माइनस कर दो और उसके आगे फैक्टोरियल लगा दो, यही तो कर सकते हैं, ठीक है। तो n माइनस थ्री से फैक्टोरियल हटाया तो बेटा अब आपको n माइनस थ्री से माइनस वन करना पड़ेगा। नाइन, ये क्या है, नाइन माइनस वन, ये क्या है, n minus three minus one factorial. अच्छा सर मुझे और आगे बढ़ना है, फैक्टोरियल यहां पर नहीं लगाना है, मुझे और आगे बढ़ना है, तो लो भैया इसको हटाओ, पहले इसको फैक्टोरियल लिख लो, ठीक है सर, इसको फैक्टोरियल लिखा, ठीक है, डन सर। माइनस का फोर हो गया सर, क्या हुआ ये माइनस का फोर, तो इसको अपन सीधा माइनस का फोर लिखते हैं, n माइनस फोर फैक्टोरियल। बात क्लियर है? हाँ सर बिल्कुल क्लियर है। लेकिन मैं चाहता हूं सर कि n माइनस फोर से और आगे बढ़ूं, जैसे मान के चलो मुझे एट नहीं, एट पे नहीं रुकना है, मुझे और आगे चलना है, तो अब इसमें से एक माइनस कर दो, इसमें से, तो eight minus one will be seven और उसके आगे फैक्टोरियल लगा दो। ऐसी बच्चों इसके आगे और बढ़ना है, मुझे यहां फैक्टोरियल नहीं लगाना है सर, तो इसको हटाएंगे। तो बेटा इसमें से एक और माइनस कर दो, n माइनस फोर में से इसी में से एक और माइनस कर दो और फिर फैक्टोरियल लगा दो। ये क्या हुआ, n माइनस फाइव फैक्टोरियल। क्या हुआ बेटा, n minus four minus one minus five, तो यहां लगा दिया n माइनस फाइव फैक्टोरियल। इतना क्लियर है? हाँ सर। सर और आगे बढ़े क्या? हाँ और आगे बढ़ सकते हैं। अगर आपको यहां फैक्टोरियल नहीं लगाना है तो ये आ जाएगा n minus five minus one factorial, यानी n माइनस सिक्स, लेकिन उसका कोई फायदा नहीं है। नीचे n minus five factorial wait कर रहा है, अपन n माइनस फाइव फैक्टोरियल तक ही आएंगे। समझे क्या? समझे क्या? यस सर समझ गए, है ना। इज इक्वल टू बेटा हमारे पास इक्वल टू में 42 चल रहा है, ये लिख दिया, आप सुनते हैं ना? जी सर। बेटा n minus five factorial, n minus five factorial gone गया। क्लियर है? आई होप कि आपको समझ में आ गया होगा, ठीक है, done sir. n minus three, n minus four, ध्यान से सुनो बेटा, n माइनस थ्री इंटू, इसकी बात नहीं हो रही अभी, ठीक है, इसकी बात नहीं हो रही, into n minus four is equal to forty two, ठीक है। ये तो भाई पूरा कट गया। ध्यान से सुनो, थोड़ी सी चालाकी से सॉल्व करना पड़ेगा। अब n का बेटा अंदर मल्टीप्लाई करना पड़ेगा अपन को, तो ये हो जाएगा n square minus four n, फिर माइनस थ्री का multiply minus three n minus three into minus four plus का twelve is equal to forty two. Forty two को यहां लाओ, एन स्क्वायर माइनस थ्री और सेवन हो जाएगा सेवन एन और प्लस का ट्वेल्व माइनस का forty two is equal to zero, ये हो जाएगा माइनस का thirty, n square minus seven n minus का thirty is equal to zero. अब बेटा थर्टी। अब इसको मिडिल टर्म स्प्लिट, वो टेन थ्री थर्टी, टेन और थ्री सेवन दे देगा आपको, ठीक है सर। तो यहां लिखते हैं बेटा n square plus three n minus ten n और minus thirty is equal to zero. बेटा इन दोनों से एन कॉमन ले लेंगे, ब्रैकेट में एन प्लस थ्री आएगा, bracket close, minus ten minus ten यहां से कॉमन ले लेंगे, ब्रैकेट में एन प्लस थ्री आएगा बेटा, प्लस का थ्री आएगा, ध्यान देना, ये तो बेसिक सी चीज है यार, क्लास एट्थ का बच्चा भी कर लेगा। अब यहां से सर एन प्लस थ्री और यहां से sir n plus three common, ठीक है, तो n plus three common, bracket में क्या बचेगा बेटा, एन और माइनस का टेन, एन बचा और यहां से माइनस का टेन बचा, n minus ten is equal to zero. तो बेटा एन की क्या वैल्यूज आई, एन की वैल्यू यहां से, जैसे अपन ने एन प्लस थ्री को जीरो के इक्वल लिया तो एन आया बेटा यहां से माइनस का थ्री, और जब यहां एन माइनस टेन ये जीरो के इक्वल लिया is equal to zero, तो एन की वैल्यू यहां से आई बेटा टेन, ठीक है। तो दो आंसर्स आए, एन माइनस थ्री और एन टेन। ये पहला पार्ट सॉल्व हुआ दोस्त, this is our first part. समझ में आ गई बात, ये पहला पार्ट हुआ है, समझ में आ रही है बात? यस सर। लेकिन एक बात ध्यान रखना बेटा, क्या सर, ये फैक्टोरियल फैक्टोरियल खेल रहे हैं अपन, है ना, अपन क्या खेल रहे हैं, फैक्टोरियल फैक्टोरियल। याद रखना बेटा, एन जो है वो नेगेटिव कभी नहीं होगा इन कंडीशन में, एन नेगेटिव नहीं होगा, एन स्मॉलर देन जीरो नहीं होगा। तो n greater than four clearly लिखा है इनने, तो बताओ एन माइनस थ्री है कि टेन है? सर टेन होगा क्योंकि ग्रेटर देन फोर वाला लेना है, तो माइनस थ्री तो सर नेगेटिव है, तो एन हमें नेगेटिव नहीं लेना है। एन क्या लेना है बेटा, n is greater than four, तो हमारा आंसर ये नहीं होगा, हमारा मेन आंसर होगा n is equal to ten. Answer क्या होगा, n is equal to ten. Reason लिख देना, because it is given that n is greater than four, खत्म बात, ठीक है, डन सर, ये नहीं होगा आंसर, ठीक है, वी विल इग्नोर दिस. इसको मैं इरेज कर रहा हूं, फिर अपन दूसरा वाला करते हैं सेकंड, ठीक है। इसको मैंने इरेज कर दिया सर, इस पे आ जाते हैं। चलो तो दोस्त अब सेकंड वाला देखते हैं, ध्यान से सुनना जी सर। एनपीआर फिर से लिखूंगा, हर एक चीज स्टेप से समझेंगे अपन। एनपीआर, आप स्पीड बढ़ा लो और सेशन को लाइक कर दो बेटा, बिल्कुल भी बदतमीजी नहीं करना है। एन फैक्टोरियल अपॉन ये होगा बेटा n minus r, n minus r factorial, ठीक है, ये होगा, डन। चलो करते हैं। तो एन पी फोर क्या होगा सर, एन पी फोर होगा n factorial upon n minus four factorial, n minus four factorial, ठीक है। ये क्या होगा ऊपर वाला, n factorial upon n minus four factorial, n factorial upon n minus r factorial, ठीक है सर, अपॉन लगाओ, ठीक है सर, अपॉन लगा दिया। ये क्या होगा, सिंपल है भाई, एन पी आर होता है n factorial upon n minus r factorial. तो सर यहां एन की जगह एन माइनस वन है, तो यहां भी एन माइनस वन हो जाएगा, यहां भी एन माइनस वन हो जाएगा। ध्यान से सुनो बेटा, इसकी जगह एन माइनस वन है तो इसकी जगह भी एन माइनस वन और इसकी जगह भी एन माइनस वन, तो ये हो जाएगा एन माइनस वन पी और आर की जगह क्या है फोर, तो क्या होगा बेटा, n माइनस, देखो n को हटा के n माइनस वन, तो n को हटा के n minus one factorial upon n को हटा के n माइनस वन, r की जगह बेटा फोर है तो r की जगह यहां फोर आएगा, माइनस फोर फैक्टोरियल। तो बेटा ये आएगा नीचे n minus one P four, इसका मतलब है बेटा n minus one factorial upon n minus r, n minus one minus four यानी n माइनस फाइव हो जाएगा, ठीक है, n minus five factorial, done, n minus five factorial, इसको मैंने साइड में हटा दिया। ये क्यों लिख रहा हूं मैं, ताकि बेटा आपके दिमाग में हर एक चीज अच्छे से जा सके। Is equal to five by three, ठीक है भाई, है ना, फाइव बाय थ्री से बाद में निपटेंगे। एक काम करो सर, क्या ये चला जाएगा इसके साथ मल्टीप्लाई होने, ये चला जाएगा इसके साथ, है ना, ताकि अच्छा लगे थोड़ा दिखने में। डन सर, तो अपन ने लिख दिया बेटा n factorial into n factorial into n minus five factorial, n minus five factorial, done sir, upon n minus one n minus four, ठीक है sir, n minus one factorial, done sir, into n minus four factorial is equal to बेटा क्या आएगा, five upon three, five by three. अब सुनो मेरी बात, यहां अब इसके बाद सॉल्व करना बच्चों को लगता है टफ, जबकि कोई टफ नहीं है, इजी है, ठीक है। मैं एलएचएस सॉल्व करना सिखा रहा हूं, ध्यान से सुनना जी सर। अगर आप एन पे ध्यान दो, अगर आप एन पे ध्यान दो, जैसे मैंने आपको एग्जाम्पल समझाया था, जैसे एट फैक्टोरियल है, मुझे इसको थोड़ा सा एक्सपेंड करना है, तो मैं क्या करूंगा, एट को ऐसे ही लिख दूंगा इंटू एट में से वन माइनस कर दूंगा, एट माइनस वन, और आगे अगर जाना है तो ठीक है, नहीं तो फिर फैक्टोरियल लगा दूंगा, यही है ना, ये सेवन फैक्टोरियल हो जाएगा, एट इंटू सेवन फैक्टोरियल। ऐसी एन जो है, जैसे एन फैक्टोरियल है, अगर मुझे जैसे एट को इस टाइप से लिखना है, एन को भी इसी टाइप से लिखना है, तो मैं एन को क्या लिख सकता हूं, एन इंटू, जैसे eight into eight minus one, तो n into n minus one. अगर यही रुकना है तो फैक्टोरियल लगा दो। अब एन माइनस वन पे रुकना है अपन को, क्यों? क्योंकि अगर यहां मैं एन फैक्टोरियल की जगह ये लिख दूंगा तो ऊपर एन माइनस वन आ जाएगा, नीचे n minus one factorial cut जाएगा। आई बात समझ में? बिल्कुल सर। तो इस एन फैक्टोरियल की जगह मैं लिखूंगा बेटा n into n minus one factorial, ठीक है, done sir. n minus five को वैसे ही लिख दो क्योंकि एन माइनस फाइव अभी कटेगा, देखो बताता हूं कैसे। n minus five factorial upon नीचे n minus one factorial as it is, ठीक है sir, n minus one factorial as it is into, अब यहां अपन को चेंजेस करने हैं एन माइनस फोर में, मैं बताता हूं क्यों। देखो ध्यान से सुनना जी सर, 8 की जगह मैंने n माइनस फोर फैक्टोरियल लिख दिया, ठीक है, n माइनस फोर फैक्टोरियल लिख दिया। मुझे जैसे 8 को ऐसे लिखा, मुझे इसको भी ऐसे ही लिखना है, तो मैं क्या करूंगा, मैं लिखूंगा n माइनस फोर, जैसे ही मैंने फैक्टोरियल हटाया यहां मल्टीप्लाई आएगा, और बेटा n minus four minus one, eight minus one, तो n minus four minus one, n minus four minus one. अब अगर आगे और जाना है तो ठीक है, नहीं तो फिर फैक्टोरियल लगा दो। लो भैया फैक्टोरियल लगा दिया, तो n minus four factorial will be n minus four, ठीक है sir, into, into n minus five factorial. जी हाँ, n माइनस फाइव फैक्टोरियल। देखो n माइनस फाइव फैक्टोरियल क्लियर है? हाँ सर क्लियर है, आराम से समझा रहा हूं ताकि हर स्टेप आपको समझ में आ सके। और बेटा फिर यहां से ये पूरा ध्यान से सुनो, ये पूरा और ये पूरा कट हो जाएगा, ये पूरा और ये पूरा कट हो जाएगा, जो बचा है वो लिख लेते हैं, इज इक्वल टू बेटा five by three. We have n upon n minus four. क्या बचा बेटा? N upon n minus four is equal to five by three, cross multiply three into n, three n is equal to five into n, five n, five into four, five four जा माइनस का ट्वेंटी, माइनस ट्वेंटी यहाँ आएगा, थ्री एन वहां जाएगा, माइनस ट्वेंटी यहाँ प्लस का हो जाएगा, फाइव एन के पास जैसे ही माइनस का थ्री प्लस का थ्री आएगा ये माइनस का हो जाएगा, तो ट्वेंटी इज इक्वल टू बेटा टू एन, है ना, और टू इधर आएगा डिवाइड करने तो एन की वैल्यू आ गई टेन। क्या बेटा यहाँ एन की वैल्यू टेन सही है? हाँ, क्यों है सही बेटा बताता हूं, क्योंकि n is greater than four, n four से बड़ा आएगा। लो भैया ये भी कंप्लीट हो गया। Now we are done with all the examples we need to do in this part. Clear है क्या? हाँ सर, है ना। तो n की वैल्यू यहां पर फोर आ गई बेटा। We are done with all the examples. Example number चार एग्जाम्पल्स हमने फाइनली कर लिए हैं। सेशन को कंप्लीट करते हैं। Next of the four examples हम नेक्स्ट पार्ट में करेंगे। बहुत इंपॉर्टेंट एग्जाम्पल आने वाला है आपके लिए। नेक्स्ट पार्ट में एक रेनबो वाला एग्जाम्पल है भाई, बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। तो स्टे ट्यून्ड, जल्दी से हम उस वाले वीडियो पे भी पहुंचेंगे। सेशन को अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दो, बढ़िया तरीके से पढ़ाई करो यार, और अच्छी तरीके से मैथमेटिक्स भी समझो और सारे सब्जेक्ट्स भी अच्छे से पढ़ो, क्योंकि Magnet Brains आपको प्रोवाइड कराता है hundred percent free of cost high quality educational videos for K twelve, यानी किंडरगार्टन से लेकर क्लास ट्वेल्व तक की बढ़िया वाली पढ़ाई बेटा सिर्फ इसी चैनल पर for English medium CBSE board. जो हिंदी मीडियम के स्टूडेंट्स हैं, जो बेटा दिल्ली बोर्ड में है, Bihar board, UP board, MP board, Rajasthan board, इन पांच स्टेट बोर्ड्स में है, जो सिक्स टू ट्वेल्थ क्लास में है, वो भी बढ़िया वाली पढ़ाई कर सकते हैं हमारे Magnet Brains Hindi medium YouTube channel पर जाकर उसको सब्सक्राइब करके बढ़िया पढ़ाई करो। और नोट्स की बात कर लें तो आप बेटा हमारी वेबसाइट w w w dot magnet डॉट कॉम, या आप हमारी एप्लीकेशन भी इंस्टॉल कर सकते हो गूगल प्ले स्टोर से। दोनों ही जगह जाओगे तो आपको E-Notes नाम का एक ब्लिंकिंग एरिया दिख जाएगा। इस पर क्लिक करके आप class six to twelve English medium and Hindi medium all subjects के बढ़िया वाले नोट्स डाउनलोड कर सकते हैं। मैं फिर बोल रहा हूं, class six to twelve English medium all subjects, Hindi medium all subjects, notes experts द्वारा बनाए गए नोट्स पीडीएफ फॉर्मेट में बढ़िया डाउनलोड करके पढ़ाई करो। जल्दी मिलेंगे नेक्स्ट सेशन में। Till then happy learning, take care, bye.